Audio Jungle.
Welcome guys today's topic child birth, प्रसव। प्रसव क्या है, इसके पीछे हम लोग पढ़ चुके हैं, अपरा के बारे में पढ़े हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, अपरा का लिंक मैंने दे दी है। उसके पीछे हम लोग पढ़े हैं भ्रूण का निर्माण, भ्रूण का विकास। तो भ्रूण का विकास कहाँ होता है? गर्भाशय में होता है। फर्टिलाइजेशन गर्भाशय में नहीं होता, याद रखिएगा, है ना। तो अब हम लोग प्रसव के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देखिए इसमें तरह से प्रकार प्रसव किस तरह से क्रिया होती है और कितने प्रकार के हार्मोन्स में क्रिया में भाग लेते हैं, है ना। तो प्रसव को पहले बता दूं कि माता के यूटेरस, गर्भाशय, है ना, माता के यूटेरस से बच्चे का बाहर निकलना प्रसव कहलाता है। इसमें मैं अधिकतर वर्ड इंग्लिश का यूज़ करूंगा, जैसे कि वेजिना है, स्पर्म है, एक्स है, ठीक है, पार्ट्यूरिशन है। तो यहाँ पर अधिकतर वर्ड इंग्लिश में ही रहेगा। तो सुनिए, प्रसव क्या है कि माता की यूटरस से बच्चे का बाहर निकलना प्रसव कहलाता है ना, पार्ट्यूरिशन भी कहते हैं। यह प्रक्रिया नौ माह, कितने माह? नौ माह और दस दिन के गर्भाशय, यहाँ पर दिन भर दिख रहा है आपको, यहाँ पर दस दिन है, कितना दिन है? दस दिन। तो हाँ, तो माता की माता के यूटेरस से बच्चे के बाहर निकलना प्रसव कहलाता है। इसे पार्टीशन भी कहते हैं। यह प्रक्रिया नौ माह दस दिन के गर्भधारण अवस्था के पूर्ण होने के बाद होता है। मतलब नौ माह गर्भधारण करते हैं। कभी अगर क्या हो जाता है कि आठ माह में ही बच्चे का जन्म हो जाता है, लेकिन वो कहा जाए उतना विकसित नहीं हो पाया रहता है बच्चा। पूर्ण विकसित फिट्स, है ना, फिट्स मतलब शिशु को ही बोलते हैं, मतलब कहा जाए जब वो गर्भावस्था में रहती है ना तो उसको फिट्स बोलते हैं, है ना, जब वो जन्म होती है उसको शिशु बोलते हैं। तो पूर्व विकसित फिट्स गर्भाशय के पेशियों के संकुचन। चलिए, तो यहाँ पर मैं क्या बता रहा था, यहाँ पर ये बता रहा था कि पूर्व विकसित जो फिट्स है वो गर्भाशय की जो पेशियाँ हैं उस पेशियों में संकुचन के कारण पैदा हुए दबाव, जो गर्भाशय की जो पेशियाँ होती है उस पेशियों में हो जाती है संकुचन। क्या होती है? संकुचन। और उसमें संकुचन के फलस्वरूप उनमें दबाव होता है, तो उस दबाव के प्रभाव से गर्भाशय से बाहर आ जाता है। जो पूर्व विकसित शिशु है वो जो गर्भाशय है उस गर्भाशय की जो पेशियाँ होती हैं उस पेशियों के दबाव के कारण पैदा हुए जो दबाव है, अच्छा दबाव के कारण नहीं जी, पेशियों के संकुचन, संकुचन मतलब सिकुड़ना, पेशियों के संकुचन के फलस्वरूप या पेशियों के संकुचन के कारण पैदा हुए दबाव के प्रभाव से गर्भाशय से बाहर आ जाता है। ठीक है, कौन? जो फिट्स है वो।
जी। तो यहाँ पर जो पिक दिखा रहा हूँ वो प्रसव का है। यहाँ देखिए ये ये जो फीट्स है और ये गर्भाशय की दीवार है, है ना, ये गर्भाशय की दीवार है, ये वेक्सिना है, ये सर्विक्स है, ग्रीवा बोलते हैं इसको, और ये एमनियोटिक सैक है। एमनियन, एमनियोटिक मतलब ये जो अपरा है, अपरा मतलब आप लोग जानते हो, अपरा है, अपरा के मध्य में यहाँ पर एमनियोटिक सैक होता है, है ना। तो क्या होता है कि यह जो क्रिया होती है वो नौ माह दस दिन की गर्भाशय अवस्था के पूर्ण होने के बाद होती है। जो पूर्ण विकसित पूर्ण विकसित फीट्स है वो गर्भाशय की जो पेशियाँ हैं, जो गर्भाशय उस गर्भाशय की जो पेशियाँ हैं उस गर्भाशय के पेशियों में संकुचन के कारण पैदा हुई जो दबाव, यहाँ से दबाव लगता है, दबाव पड़ता है, तभी बच्चे बाहर निकलते हैं। पेशियों में से संकुचित होती है, संकुचित मतलब सिकुड़ना एक प्रकार से, संकुचित होने के फलस्वरूप उसमें क्या होती है, दबाव उत्पन्न होती है। तो यही को बताया था मैंने कि पूर्व विकसित फीट्स हैं, गर्भाशय के पेशियों के संकुचन के कारण उत्पन्न हुए दबाव के कारण यूटेरस अर्थात गर्भाशय से क्या होता है, बाहर आता है। तो ये वेजिना है, यहाँ से निकलता है ये, ठीक है। तो ये पहले सिर बाहर आती है, लेकिन कभी-कभी कुछ विकृत अवस्था में पैर भी बाहर आ जाते हैं, पैर पहले बाहर आते हैं, उसके बाद यहाँ पर यहाँ से ये बाहर निकलती है और ये कम्प्लीटली बाहर निकलने के बाद ये इसके जो नाभि है, नाभि में जो प्रेजेंट, इसके जो नाभि नाभि नाल है, नाभि रज्जु बोलते हैं उसको, वो पूर्णतः जुड़ा हुआ रहता है, है ना। उसको लास्ट में उनसे काट कर अलग कर दी जाती है इसको वही करने के बाद, है ना। तो इस तरह से क्रिया होती है। तो इस क्रिया में कौन कौन से हार्मोन भाग लेते हैं उसके बारे में बताता हूँ जी। यहाँ तक तो क्रिया हो गया था कि गर्भाशय क्या होता है, बाहर आता है, लेकिन इस समय भी यहाँ गर्भाशय से नाभि नाल द्वारा जुड़ा हुआ रहता है। मतलब गर्भाशय में कौन है, जो अपरा है ना, ठीक है, उसमें क्या बना था, नाभि नाल बना था, है ना। नाभि नाल मतलब आप लोग जानते हो जो नाभि में लगा हुआ एक रज्जु सदृश रचना है, उसको नाभि नाल बोलते हैं। तो इस समय भी यहाँ जब बच्चे गर्भाशय से बाहर आ जाते हैं उस समय ना, इस समय भी यहाँ गर्भाशय से नाभि नाल द्वारा जुड़ा रहता है, है ना। जो बच्चा है वो गर्भाशय जुड़ा होता है किसके माध्यम से, नाभि नाल के द्वारा। इसे अजर्मीकृत धागे से बांधकर, अजर्मीकृत ब्लेड से काट कर शिशु को इनसे स्वतंत्र कर देते हैं। मतलब क्या होता है, अजर्मीकृत मतलब क्या होता है, उसमें कोई भी जर्म नहीं होना चाहिए। जर्म मतलब समझते हो ना आप लोग, किसी प्रकार से जीवाणु विषाणु जो भी हो वो, वो उसको अजर्मीकृत कहा जाता है, जिसमें वो सब नहीं रहता है उसको, ठीक है। इसे अजर्मीकृत धागे से बांध कर बांध देते हैं दोनों तरफ, है ना, और अजर्मीकृत ब्लेड से काट कर शिशु को उनसे क्या करता है, स्वतंत्र कर दिया जाता है। जन्म के समय सबसे पहले शिशु का सिर बाहर निकलता है, इसको मैं बता चुका हूँ, है ना। कभी कभी पैर भी बाहर निकल जाती है, है ना, उसको कुछ अलग विकृति अवस्था में बोलते हैं। जन्म के पश्चात अपरा, एमनियन तथा कोरियान भी गर्भाशय से बाहर आ जाते हैं।
तो जो प्लेजेंटा है वो भी बाहर निकल जाते हैं। मतलब कहा जाए जब बच्चे निकलते हैं उसके बहुत देर बाद हो सकते हैं। कई बार ना क्या होता है तुरंत भी निकल जाती है, कई बार बहुत टाइम लग जाता है अपरा को बाहर निकलने में। जैसे कि हम लोग छत्तीसगढ़ी में जानते हैं, मैं छत्तीसगढ़ का हूँ इसलिए छत्तीसगढ़ी में एक वर्ड बोल रहा हूँ, है ना, कि जन्म के बाद बच्चे, जन्म के बाद एक फूल निकलती है बोलते हैं, वही अपरा है, ठीक है, प्लेजेंटा है। तो जन्म के पश्चात अपरा एमनियन तथा कोरियान भी गर्भाशय से क्या होता है बाहर आ जाते हैं। तो प्रसव की प्रक्रिया के नियंत्रण हेतु विभिन्न प्रकार के हार्मोन भाग लेते हैं। अब देखिए जितना भी जो क्रिया हो रही है उसमें गर्भाशय की दीवार है वो संकुचित हो रही है, फैल रही है, उन सब के लिए बहुत सारे अलग अलग प्रकार के हार्मोन्स है जो भाग लिए हैं इस क्रिया में, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, इसको देखिए कि प्रसव की प्रक्रिया, प्रसव की प्रक्रिया से बना हार्मोन्स, प्रसव की प्रक्रिया, सॉरी, प्रसव की प्रक्रिया के नियंत्रण हेतु विभिन्न प्रकार के हार्मोन्स भाग लेते हैं। और पीयूष ग्रंथि से बना हार्मोन्स रिलैक्सिन, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड से स्रावित हार्मोन्स रिलैक्सिन, है ना, प्रसव के समय जो वेजिना है, योनि है तथा गर्भाशय को चौड़ा करने का कार्य करती है, है ना, क्योंकि उसकी चौड़ाई वो बहुत छोटी होती है, लेकिन जब ये रिलैक्सिन स्रावित होती है तो बड़ी हो जाती है, चौड़ा करने का कार्य करते हैं ताकि प्रसव आसानी से हो सके, है ना। और यह कार्पस ल्यूटियम के द्वारा स्रावित होता है। अब आपको दिक्कत यहाँ पर होगी कि यहाँ पर अभी सर ने बोला है कि पीयूष ग्रंथि से बना हार्मोन रिलैक्सिन प्रसव के समय योनि तथा गर्भाशय को चौड़े करने का कार्य करता है ताकि प्रसव आसानी से हो सके। यह कार्पस ल्यूटियम से स्रावित होता है। अभी बोल रहे हो पीयूष ग्रंथि से स्रावित होता है, तो मैं बता दूं कि जो कार्पस ल्यूटियम है यही से स्रावित होता है रिलैक्सिन, है ना, है ना। लेकिन जो पीयूष ग्रंथि से, पीयूष ग्रंथि से ना इसको आदेश दी जाती है रिलैक्सिन के स्राव करते। तो आप लोग ग्यारहवीं में पढ़े होंगे अच्छी तरह से कि जिस हार्मोन्स को निकालना होता है उसी हार्मोन्स का पीयूष ग्रंथि से क्या जाता है, आदेश दिया जाता है। प्रसव के लिए दूसरा महत्वपूर्ण हार्मोन है ऑक्सीटोसिन, है ना, यह भी पीयूष ग्रंथि द्वारा स्रावित होता है। मतलब यह पीयूष ग्रंथि क्या करता है, इसको स्रावित होने के लिए क्या करता है, प्रेरित करता है। यह प्रसव उपरांत यूटेरस को संकुचित करने का कार्य करता है। जब प्रसव हो जाती है तो प्रसव, प्रसव के बाद यूटेरस को पुनः, है ना, उसको यूटेरस को संकुचित करने का कार्य करती है, संकुचित मतलब सिकुड़ने का कार्य करती है। इस तरह से ये जन्म अर्थात प्रसव की क्रिया संपन्न होती है, है ना, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाता है लास्ट में, और क्या करते हैं, लड़का आया तो क्या होता है आप जानते ही हो, लड़की आया तो क्या होता है वो भी जानते हो आप लोग, पटाखा वगैरह फूटता है।